अंजी, गुड अप्टिनून, डे टू इन डेली व्लॉगिंग, तो सबसे बहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का जो बेस्ट विशीज उसके लिए, तो बिल्कुल इंबॉक्स बर गया, सबका रिप्लाइ भी नहीं कर पा रहा है, बट एक ही बार में सबको अबर व्यू है उससे, और उसके बद में सबसे जरूरी जो सवाल है उसका जवाब देने से, कि गराज में फिटू हुई या नहीं हुई, तो चलो सबसे बेलद में कार दिखा देता हूं आपको बार से, आप किस लिए बेठे हो भी यहाँ पर, उपर से दे, ओई बार आपको थोड़ा सा ओवर व्यू देता हूं इसको दोनों तिनों साइड से, और बताता हूं क्या ही साब किताब हैं, उसके बाद में फिर इसको पार्क करके देखते हैं, गराज में, होफफुली यह हो हैं कि गराज में आई जाएगी, वरना अपनको और यह बहुत ज्यादा दिक्कत, फिर बए उसके बाद यह रेंटल वाली जो का रही है, वापस द अपने स्वास्तिक बना रखा था, उसको मिटा दिया मैंने, अब आप पूछोगे मिटा क्यों दिया, वो मिटा इसलिए दिया भई कि अपने हिटलर ने जब से वो स्वास्तिक वाला जो साहीन है, वो यूज करना शिरू किया है, जो वेस्टरन कंट्रीज है, इनमें बहु तो ही ज़्यादा कंफ्यूजन है, कि अपना वाला जो स्वास्तिक है, जो हिंदूओं वाला, उसको ये कंफ्यूज करते हैं, जो अपने नाजीज वाला है, उससे, तो पिछली बार जो मिने कार पर बनाया था, तो दो-तिन लोगों को समझाना पड़िया था मुझे, तो उ रिमोट है ना, वो भी उठा लेता हूँ, कहां गई, ये रखे, चलो, चलते हैं बार की साइड में, तो ये ऐसी एक कार की चाबी जैसे मिने बताई दिया था, बोरिंग है थोड़ी से, पिछली बार बड़ी से, और ये हमारे गराज का रिमोट, चलते हैं बार, होली मोली, बाई, इतनी जोड से तो चल रही है हवा, ये हिलते दीखी रहे होंगी पेड, एन उन टॉप अफ़ देट, टेंपरेचर है, मोटा मोटी आप माल लो, यही होगा कोई, माइनस तीन च्यार के आसपास, ये मेरा पपी मेरे बार आता है, इसको बुरे वाली आग लग जाती ह चलो, ये लो भी, ड्राइव वे बिल्कुली फुल बरा पड़ा है, तो ऐसी है भी जो, ओवर व्यू जो व्यू आता है बार से इसका कार का, सबसे वहले आगे से बात कर लेते हैं, बहुत ही बढ़ी है, रोड प्रेजेंस, no doubt, अलागे मुझे गोल गोल मूँ वाली जो कार की हो, तो ज्यादा पसंद आती है, बट इस अलसो गुड, मतलब कैमरा फिर भी शायद जस्टिस ना कर पाए, बट वयसे अगर अब देखें, तो इट इस रियली वेरी नाइस लुकिंग, तो लैंड रोवर का जो है, अपना बडे वाला वो लिखा रहता है, वो अटा के इ 60 कैमरा है, उसके काम आते है, यह इसके फोग लैंप, और यह फोग लैंप जो है, वो काम करते हैं, जब हम इंडिकेटर देते हैं, तब भी, as a side light, और इसका सामने वाला वो कहां पे, toe hook, वो मुझे दिखनी रहा, so that is a problem, actually, यह बट लाइट वोश्यर वाले हो गए, तो इस आत को इसको चला के देख के आ रहा था, और बहुत जदा मजा नहीं आया, क्योंकि जो main light है, वो बहुत जदा धीर है, as compared to LR, तो normal जो अपनी डाउन वाला जो है, वो तो ठीक एडिपर, बट अगर main light में करते हैं, तो जो बहुत जदा super bright आना चीए था, वो नहीं है, ऐस ह जो side profile है, कार की, हवा चल रही है, बहुत जोर से, no doubt कि बहुत ही ज्यादा लंबी है, इसमें कोई दोराई नहीं है, बस है, पूरी की पूरी, side में आजये हैं, तो बही aloys की बात कर लें, तो 22 इंच की aloys है, जो अपना gloss black होता है, उसमें, 6 जो pin का clipper होता है, वो है, अपना brake का, ब्रेंबो का है, इसमें, हो हो, तो इसके तो सी दिवात, ब्रेक पैड भी बहुत महेंगे आएंगे, कॉंटिनेंटल की टायर होई, कौन से, 275, 45, r22, तो 45 होगे, इसकी जो side profile हो, now the funny thing is, कि मेरे जो winter टायर मैंने मंगवाई है, उसकी profile है, 40, तो यह तो फिर भी 45 हो, इससे भी जादा low profile है, बाकि कॉंटिनेंटल के जो टायर हो बहुत जादा बढ़ी है, नहीं आते, to be honest, इसमें मुझे थोड़ा सा खास है, को देखने को मिला, जो वाईपर है उसमें, तो इसमें, वाईपर का जो पानी है, वो नीचे फेकने वादा वो नहीं है, तो वाईपर के उपर लगा हुए है, ये, तो इसही में से पानी आता है, इसका जो भी अपना, windshield washer fluid बोलते हैं जिसको तो बिल्कुल भी वो छट पटाने वाला इसाब किताब नहीं है कि हाँ पानी आया है तो सारी windshield के उपर गिर गया मैं चला के दिखाऊंगा अंदर बाकि भई मेरी आइटस थे 6 feet और मेरे से भी हो समझ लो देख लो इतनी उपर रही है बाकि इदर पर बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ है नहीं ये ब्लैक औन ब्लैक पैकेज है तो इसमें ये वाले जो साइड का इसका signature ये है पैनल ये भी ब्लैक ही है पूरा जो roof rail है वो इसमें by default आती है वई पीछे की बात करें तो ब्लैक औन ब्लैक पैकेज था तो इसमें जो टेल लाइट है वो भी ब्लैक टाउट है तो ये भी एक बढ़िया हो गया रेड कलर की बुंडी-बुंडी सी जो है वो ना दिखें बाकि ऐसी है जो पीछे की profile अगर आप देखें तो नो डाउट की रोड प्रेजेंस के मामले में दो बिल्कुल ट्रक के बराबर काया गया हो समझे लो चलो अब ये वाले जो है जो टो हिच है वो तो हमारे बहुत जदा जरूरी है वह इधर इसकी तो जरूरत पढ़नी-पढ़नी प्लस में recovery वाले जो hook हैं वो भी black में आ गए इसके डिग़ी देख लेते हैं किमर सेम जो signature वाली जो डिग़ी है जो left में मतलब ऐसे side में खुलने वाली वो है बट इसमें एक चीज थोड़ी सी मुझे वो लगी यह है अपने UK के इसाब से क्योंकि UK में गाड़ियां चलती हैं left में तो जो footpath है वो left में होता है हमारे यहां के इसाब से देखो थोड़ा सा ऐसा लगेगा जैसे उल्टी side में है यह क्योंकि हमारे footpath उधर होता है तो यह मुझे थोड़ा सा अजीव लगा पीछे वाली जो यह है यह भी heated है बाकि इसमें यहां पे storage दी हुई है जो अपना यह होता है जब पंचर वंचर हो जाए रोड पे लगाना है hazard sign वाला जो है उसकी यहां पे storage इनों दी हुई है इसको तो मैं सारी को modify करूँगा पूरा का पूरा यह लोगे डिगगी के space की बाद इतनी है बाई चाहिए इसमें दो बंदे को सालों पीछे यह seat मैंने fold कर रखे है sleeping bag ही डाल रखे है क्योंकि मैं camping जाने का प्लान कर रहा था बट 8 seat रहा है तो यह वाली seat अगर ऊपर भी हो जाती है तो भी है ठीक ठाक सा space compressor तो built-in compressor है इसमें और साथ में होगे 110 वोल्ट का अपना domestic outlet होता है वो इधर पर और भी दे रखा 12 वोल्ट का इधर पर होगे इसके control जहां से कि पीछे वाला air suspension उसको नीचे किया जा सकते है तो अगर आप कुछ समाल लोड कर रहे हैं यहां से भी आप नीचे कर सकते हैं इसको तो यह हो गया उपर अगर इस वाले से कर रहे हैं तो नीचे भी हो जाएगा बाकि यह हुक वगएर और यह सारी चीज़ें दुनिया बर्की दे रखे हैं इसमें सेम इधर पर heated जो सीट सें उसका control हो गया पीछ ही हो गया अपने वेंट और पिछे वालों के पास अपने खुद की मुन रूफ भी है बाकि डोर बहुत ही ज्यादा मजबूत इसमें एक चीज़ बढ़िया यह लगी मुझे कि वो है इसमें अपना जो hydraulic दे रख है तो अगर बहुत जोर से हवा भी चल रही हो या थोड़ी बहुत incline पे भी खड़ी है कार तो यह नहीं है कि डोर आपने खोल दिया और एकदम से आके बज़ा हुआ आपके मुझे तो बहुत ही controlled open and close है इसका तो that is good सेम फिर अगर साइड में इदर की साइड में आ जाए तो वह बात बराबर ही है ऐसा कुछ special इदर या उदर में है नहीं तो चलो अब सबसे पहले तो यह साइड में camera कि वो हो गए भी जो 360 camera है उसके तो टोटल मिला आके न कितने है यह चार पांट शे camera लगा रखें इसमें एक camera तो यहाँ पर है यह रहा तो किसे ने मेरे से पूछा था कि अवला जब स्नो पड़ेगी तो उसमें परेशान तो नहीं होएगा क्योंकि इसका मूं पिछे की साइड है तो मुझे नहीं लगता सिधी चलती गाड़ी में इसके उपर स्नो जमने के कोई इसी बहुत ज़्यादा chances है बाकि अब जब होगा तो पता चलेगा थोड़ी बहुत सुनो होता हमरे यहां पर पड़ी हुई है अगर आप मेरे से compare करके देखें तो इतनी उच्छी है यह मेरे से भी चैप वो टाइट है मेरी बाकि वही है कि हाँ अगर कार की बात करे तो प से बहले करते हैं अपना जो गराज डोर है उसका जो भी अपना लिंक तो वो बताता हूं कैसे होता है यहां पर अगली वीडियो में यह भी बताऊंगा कि चोरी होने से कैसे बचानी है कार आप लोगों ने कि कि हमारे यहां पर लैंड रोवर्स चोरी बहुत ज्यादा होती थांड से बचते हुए अंदर बैठ जाए बहुत ही बढ़ी है जो वेलकम स्क्रीन है वो तो भई यहां पर पहले तो यह समझ लो तो इसमें गराज का यह वाला जो है वो बड़े वाले डोर का है इसको दबाओगे तो इलेक्ट्रोनिक है वो वो खुल जाएगा दो बढ़ तो बंद जहां पर वहीं पर रुख जाएगा तीसरी बार दबाओगे बंद हो जाएगा सेम गोज फूर ड़ तो इसमें आपको यह रिमोट अगर नॉर्मल पहले कार्स में यह वाला जो रिमोट है वो लेके चलना पड़ता था अब यह लेके नहीं चलना पड़ता वैसे यहां पर लागा रहता थी है कार में यहां ऐसे लगा लो इसको पट अभी इसकी जरूरत नहीं है तो अब इसमें यहां पर आते है हो मिली उस से आप जो है अपना जो भी यह है रिमोट है उसको पेयर कर सकते हूं इसको पेयर करने का तरीका है इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और उसके साथ में जिस भी बटन से गिराज खुलता है वो उसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है लेट सी में करके देखता हूँ तो जैसे ही अपन करेंगे देख रहे हो यह पिछे कितना ज्यादा HD है यह कैमरा जो हो कितने बड़िया फोटे जा रही है इसमें पिछे कार जाती हुए तो यह जब ऐसे ब्लिंक करने लग जाए भई तो उसके साथ ही में जाके हमने अब यह प्राइबम क्या है कि एक आदसे होए गा नहीं तो पहले इसको प्रेस और फोटे करने और जब यह ब्लिंक करने लग जाए तो जिस भी बटन से आपका खुलता है गर आज उसको प्रेस और फोटे करने मझे लग रहा है सामान चलो वह तो मैं जाके ना कम कर दें वो कर दो हो गया बंद यह लो आगया हो तो सेम जो है मैंने यह बड़ा भी पेयर कर लिया अपना जो में है वो तो सबसे पहला जो बटन उससे खुलता है भई है तो जैसे ही आप दबाओगे तो यह green आपको दिखी रहा है और garage का जो door है वो open होना शुरू हो गया तो बहुत ही pretty straightforward है तो अब इस remote की जरूरत नहीं है तो अंदर ही पड़ा रहता है अब तो हम कार से ही control कर लेंगे अब आता है जो main जो काम है वो इसको अंदर पार्क करके देखना पहले तो मेरी garage की अलत देखो ज़रा बिलकुल सडा रख है वही जब Canada to India रोटर पे जाए थे उसके बाद बिलकुल साफ नहीं किया है सारा सामा नहीं दर उदर पड़ है इसमें चलो जी moment of truth अंदर लेके चलते हैं इसको देखते हैं size wise ये fit होती है या नहीं होती अगर नहीं होती तो उसके क्या और बाकी हमरे पास options and all that ऐसा है वही इसका जो main view है अपनी जो main screen है उसका तो यहां पर cameras दिये हुए है इन्हों नहीं इस पर आप click करोगे तो ये पूरा जो camera system है वो open हो जाता है अब इसमें ये वाली जो चीज़ है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई वही साथ में है इसमें 3D बिल्कुल proper तो इसको बिल्कुल अपने हिसाब से इधर उधर अपने adjust करना वो आप करके और देख सकते हैं कि वहीकल के साइड में आसपास में क्या है और क्या नहीं है तो इसके हमें अभी जरूरत पड़ेगे बिकाज अभी मैं अकेला हूं तो कोई है नहीं बताने वाला आगे fit हुई नहीं हो ये न पीछे तो चलो दीरे दीरे बढ़ते हैं आगे इसको करके न and let's see और ये मत बोलना कि अब मैं चलाते हुए फोन क्यों यूज कर रहा हूं प्राइवेट प्रॉपर्टी है ड्राइवे मेरा तो इस पर जो हाईवे ट्रैफिक एक्ट है वो लागू नहीं होता तो ऐसा सा है अब ही है जिसाब किताब लेफ्ट में टायर रखे हुए है इंदर पे थोड़ा से एड़्जिस्ट करके देखते हैं तो अभी से अलर्ट देना चुरू कर दिया इसने अच्छा ऐसे कर लेते हैं इसका तो यहाँ पर रखे हुए है इसकी जो विंटर टायर है वो और यहाँ पर थोड़ा सामान रखे हुआ है चलो थोड़ा-थोड़ा देरे-देरे करें टायर में नहीं बिढा दूँगा अब तो होगे बिलकुल ही पास इक बर उतर के देखना पड़ेगा बहुए कैमरे के उपर जदा यकीन नहीं कर सकते है क्योंकि बता तो रहा है यह क्योंकि प्राब्लम क्या है जो गराज है नो वो यहां तक आता है जो डोर है वो तो वो इसका जो पीछे वाला वील है जब इस पर यह टाय रहा है उसके उपट अचो होएगा आगे की मझे थोड़ी सी टेंशन है तो एक बर उतर के देखी लेते हैं इससे पहले कि मैं नहीं की नहीं कार जो उसको बिढाई दो कहीं पर नहीं नहीं बतेर यहां पे तो एक किलो मेटर लंभी जगए पड़ी है ना पिछे नहीं है देखो तो यह जो मेंज इसके अंदर से गराज का डोर जो है वो नीचे आता है तो कम से कम हमें यह 6 से 8 हिंच जो है वो अंदर करनी पड़ेगी वरना इसमें नीचे सेंसर होते हैं यहाँ पर यह वड़ा तो यह अगर इसके सामने कुछ भी आ गया तो बंद नहीं होएगा फिर जो डॉर है वो छलो थोड़ी आगे तो करी सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है और थोड़ा सा ध्यान देखे ना करते हैं दिरे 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 अब तो ही आवाद जो है वो ड्राने जितनी जोर से कर रही है बस भई बस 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 चेक सराउंडिंग फॉर सेफटी अब देखो इसमें यह तो पूरी पूरी जम गई लग रही है मुझा यहां पे भी जगया है अगे जो है वो अगर इतना आगे टायर आगया तो हमारा काम चल गया फिर वाकिवी कैमरा सिस्टेम नो डाउट बहत ही ज्यादा बैतरीन है यह मैं जरूर कहूंगा 110 पूरसंट इस वेरी गड़ चलो दुबारब पार्क में करके है और उतर के देख लेते हैं इंगर ओ येस more than sufficient इतने में तो अराम से बंद हो जाएगा बस इसकी यह बदलनी पड़ेगी है जो डोरी है न यह टच हो रही है इसके बार-बार मुझे लग रहा है इसकी छत पर ही पढ़ी आई ये लो जी पूरी-पूरी यह आई है कोई बहुत जगें तो नहीं है 6-8 हिंच के आसपास जो है वो जगें इसमें बज्जे आती है अगर मैं इस सामान अटा दूँ इदर उदर का फालतू तो उसमें और भी जगें बज्जे आईगे तो भई overall size में ज़रूर बढ़ी है no doubt but happy to say कि आगई गराज में पूरी-पूरी वरना मुझे बहुत ज़दा टेंशन इस बात की थी कि उधर अगर नहीं आई तो फिर मुझे जट्स की यह अटा के इस वाले में लगानी पड़ेगी इसमें तो बतेरी जगें पड़ी है वर बस दुनिया वर की जगें पीछे दे साइड प्रोफाइल एक बार और देख लो अगली जो वीडियो इसमें में अंदर का और दिखा दूँगा डिटेल बट चलो अभी तो इसको करते हैं यह पर पार्क और उस वाली कार को देने चलते हैं वापस उबर लेकर आना पड़ेगा देख रहे हैं और शाम का क्या तो वेलार है ना उसके उपर खड़े खड़े यह वो जो स्टारलिंक है उसको तच कर लेते थे उसको फिक्स कर लेते थे बट नोट इन दिस वन इसमें तो बिल्कुल भी आथना पहुचे उपर तक चलो जी एक चीज तो कंफर्म हो गई कि हां गर आज में आई जाएगी त क्योंकि अब सुनो पढ़ने वाली थोड़े दिन में बहुत बुरे वाली तो उसमें बड़ा जंजट पढ़ता इस चीज का तो एंड़ गुड थिंग इस कि पीछे बतेरी जगह दिख रही होगी आपको तो वेलार जब आपस आईगी तो वेलार भी और साथ में अपना ज साही सकता हूँ बट अब ट्रेलर भी आएगा जो इटली खड़ा हो तो उसके बाद दिक्कत आएगी बाकि ये बहुत बड़ी है डीटेलिंग मुझे लगी बड़ी कार है बट साइड में इनों है यह दी हुए है लाइटे पीछे भी दी हुए इटर पर तो इसको करते हैं दोपैर में एक गंटेगी छुटी लिए स्पेशल वीडियो बनाने के लिए दोबारा उलाने मत देना कि मैंने का था वीडियो बनाऊंगा और बना नीरा बहुत ही ज्यादा बीजी जो शेडियूल है उसमें से टाइम निकाल के बनानी पड़ रही है बढ़ चलो आप से ड चलो अंदर ही चलते हैं दूसरी चाबी उठागे लेकर आता हूं कपड़े बदल लेता हूं भारे ठंड वापस आते टाइम उबर में आना है सीरियस पता रहूं मेरे जैसा ना गधाई इंसान नहीं मिलेगा कोई भी मैदर जो में इन डूर ही उसको बंद कर के आ गया इधर की साइड से और गिराज में से यह में एंटरी करने लगा तो पता चला ना इधर जो पैटियो का डॉर है जो पैंट्री का डॉर है वो लोक ह यह लोजी हो गया गुड़ डे यह हो गया है अपना बुरा जो हाल है ओ खुला है इधर वड़ा बच गया देख रहे हो दिमाग तो है मेरे अंदर थोड़ा बहुत वरना एक बर के लिए तो हर्ट अटेक आ गया था यह वड़ा डोर तो बार से खुलता भी नहीं है बहुत ज सर आप अंदर चलो आपने कहीं नहीं जाना चलो जी दूसरी कार की चाबी लेके न फिर निकलते हैं बार की साइड में तो बही टोटल दस से पंदरा दिन के बीच में मैंने कार रख ली मैं गर से बार जाता हूं सिर्फ और सिर्फ कोफी लेने टोटल मेला कि 62 जो डॉलर उ खतम हुई बई जो कार है वो दिया है रेंटल वाली थी 2000 डॉलर के आसपस का भिल बन गया लग रहा है मुझे लग रहा है बेज़ेंगे तब पता चलेगा चलो अभी के लिए इतना ही मिलते हैं आप लोगों से कल के व्लोग में कल में एक ड्रोन खरीदने जा रहा हूं तो